आज का बोध सूत्र है अंतिम शिक्षा। एक विद्यार्थी पढ़ाई पूर्ण कर जब आश्रम से विदा होने लगा तो गुरु ने कहा, आज मुझे तुमसे कुछ मांगना है। शिष्य ने अहोभाव से निवेदन किया, गुरुजी, मेरा समस्त जीवन आपके लिए समर्पित है, आप जो भी चाहे बेझिझक मांग सकते हो। गुरु ने गंभीर स्वर में कहा, मुझे तुम्हारा सात वर्ष वाला रूप चाहिए। शिष्य ने साश्चर्य कहा, गुरुजी, यह असंभव है, क्योंकि अब तो मैं अठारह वर्ष का हो गया हूँ, सात वर्ष वाले रूप की तो मृत्यु हो गई। गुरु ने प्रसन्न होकर कहा, यही अंतिम शिक्षा मैं तुझे देना चाहता हूँ। पल पल बदलने वाली यह काया हर नए क्षण में नया अनुभव करती है। जो तुम कल थे आज वह नहीं हो सकते। कल की मृत्यु पर आज का जीवन खड़ा है। जीवन का अर्थ है क्षण क्षण घटित होने वाली मृत्यु। परिवर्तन यह प्रकृति का भी नियम है। ऋतु बदलती है, जगत का भी कण कण हर क्षण बदल रहा है। तभी तो इस दुनिया का आकर्षण है। यदि जगत स्थिर होता तो आनंद कहाँ। अतः मृत्यु के प्रसंग पर शोकाकुल मत होना, रो रो कर अथवा हाय हाय करते हुए तड़प तड़प कर मत मरना, क्योंकि मृत्यु का मतलब है परिवर्तन। इस परिवर्तन को जो हंसते हुए स्वीकार कर लेते हैं, उसके आगे मौत को हारना पड़ता है। इतिहास साक्षी है, गजसुकुमार मुनि ने सिर पर रखे हुए अंगारों को हंसते हुए स्वीकार किया तो मौत पर विजय प्राप्त कर ली। मौत सामने हो और हम प्रसन्न रहे, ये जीवन की मूल्यवत्ता है। कहा भी है, कौन कहता है मौत आ गई, सिर्फ महफिल का एक दौर समाप्त हुआ। इसी कारण भारतीय तत्वचिंतकों ने मौत को सहर्ष आलिंगन करने की बात कही। उनका कथन है, मौत इस जन्म का अंत एवं दूसरे जन्म का प्रारंभ है। मृत्यु का अर्थ है अस्तित्व का लोप नहीं, अपितु शरीर का परिवर्तन। यदि कोई व्यक्ति हमें फटे पुराने कपड़े के बजाय नए कपड़े पहनाने लगे तो हमें खुशी होगी। न हम उस नए कपड़े पहनाने वाले व्यक्ति को अपना शत्रु मानेंगे, न उससे डरेंगे। इसी भांति यदि हमें फटा पुराना जीर्ण शीर्ण जर्जर शरीर बदलकर कोई नया चोला पहनाता है तो डरने की नहीं, अपितु हर्ष मनाने की बात है। जो मौत से घबराता है उसी की उसी को मृत्यु सताती है। इस जीर्ण शीर्ण जीवन का अंत करने के लिए और नया जीवन प्राप्त करने के लिए मृत्यु मित्र बनकर आती है।
कवि की चार पंक्तियों में यह बात बहुत स्पष्ट है। भंवरे कहते हैं चमन बदल गया, तारे कहते हैं गगन बदल गया, पर आसमान की खामोशी कहती है लाश वही है, बस कफन बदल गया। इसी तथ्य को कर्मयोगी श्री कृष्ण ने गीता में कहा है, मृत्यु आत्मा का नाश नहीं है, देह का बदल जाना है। एक तन को छोड़कर दूसरे तन को धारण करना है। जो लोग इस बात को नहीं जानते वे अज्ञानता के कारण मृत्यु के नाम से भयभीत होकर घबराते हैं। हालांकि मृत्यु से डरना निर्बलता है, मृत्यु की इच्छा करना कायरता है और मृत्यु का स्वागत करना वीरता है। जो वीर हैं वे जानते हैं मृत्यु पूर्व सूचना देकर आती है। सबसे पहले वह बाल सफ़ेद कर देती है, ये उसका पहला नोटिस है। परंतु आदमी सफ़ेद बालों को काला कर लेता है जिससे वह नोटिस पढ़ने में न आए। हालांकि सफ़ेद बाल निवृत्ति का प्रतीक है। दरअसल ये सफ़ेद बाल धीरे से कान में कहते हैं, बहुत काले काम कर लिए, अब पुण्य के कुछ उजले काम भी कर लो। मृत्यु की दूसरी नोटिस में वह दांत तोड़ देती है, किंतु मनुष्य नकली बत्तीसी लगवाकर उस नोटिस की भी उपेक्षा कर लेता है। देखने की शक्ति क्षीण होने पर आंखों में लेंस फिट करवा लेता है, तो सुनने की शक्ति क्षीण होने पर कान में मशीन लगवा लेता है। झुर्रियाँ पड़ने पर चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी करवा लेता है। इस प्रकार खुद से खुद को धोखा देता है। मौत की हर एक नोटिस को मनुष्य बिना पढ़े निरस्त करता जाता है और स्वयं को सुरक्षित मान लेता है। कुछ समझदार ऐसे भी हैं जो नोटिस को पढ़कर मौत की असलियत का चिंतन कर अपनी जीवन पद्धति, विचारधारा, बोलचाल के ढंग में आमूलचूल परिवर्तन कर देते हैं। इसलिए वे अंत में पछताते नहीं। उनके जीवन की छोटी बड़ी हर प्रवृत्ति संयम का पुट पाकर सम्यक बन जाती है। संसार की तमाम प्रवृत्तियों से मन विमुख होकर स्व से जुड़ने लगता है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मृत्यु के नोटिस को बार बार पढ़कर भी गौर नहीं करते, उनका स्वीकार नहीं करते, तो मौत अंत में अपना वारंट जारी कर देती है। अतः हे आत्मन, ये जिंदगी एक सरिता है जो निरंतर बहते बहते एक दिन मृत्यु के सागर में मिल जाएगी।
मृत्यु का मूल्य जीवन से ज़्यादा है, पर आश्चर्य है कि हम उससे परिचित नहीं हैं। अपनी मौत को जानना ही जीवन का असली मर्म पाना है। मौत को समझने से पहले यह समझ लें कि ज़िंदगी क्या है। दुनिया में अनेक लोग ऐसे भी हैं जो जिंदा हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं वे क्यों जी रहे हैं। ज़िंदगी में अनंत संभावनाएं हैं, क्योंकि इसमें अनंत शक्तियां छिपी है। इन शक्तियों को पहचानना और इन्हें साकार करना ही ज़िंदगी का असली मकसद है। जिसके जीवन में विश्वास, संयम और चारित्र का पतन हो जाता है, उसकी जीते जी मौत हो जाती है। इसलिए ज्ञानियों ने जीवन के दो पक्ष बताए, एक जो चल रहा है और दूसरा जो अंतिम प्रयाण की ओर है। जब साथ में कुछ भी नहीं जाएगा तो कभी सोचा हम अपने लिए क्या करते हैं, आगे की क्या तैयारी है। सुंदर शरीर, स्वस्थ मन और परिपूर्ण पांच इंद्रियां जीवन की उपलब्धि अवश्य हैं, पर वह मिट्टी के दिए से ज़्यादा नहीं है। यह खेल मिट्टी का है, शरीर मिट्टी से बनता है और उसी में मिलता है। इस मिट्टी के दिए रूपी शरीर को अपना मत समझ लेना। अतः इस दीपक से ऊपर भी अपनी नज़र उठाकर देख, जो आत्मज्योति है उसका ऊपर की ओर उठना ही आत्मा का उत्थान है। शक्ति की उपस्थिति में आत्मा का उत्थान कर लेना। स्मरण रहे, किंतु, परंतु, मगर और लेकिन जैसे शब्दों द्वारा टालमटोल और बहानेबाजी करने में समझ और शक्ति का दुरुपयोग होकर कहीं जीवन पतन की ओर उन्मुख हो जाए, उससे पहले जाग जाना। एक बार अपनी नज़र से अपने को देख लेना। अपनी नज़र से अपने को जान, अपनी नज़र से तू अपने को जान। जाग जाग आत्म अपनी कर ले पहचान, अपनी नज़र से तू अपने को जान, अपनी नज़र से तू अपने को जान।
अंदर एक खजाना है, बाहर में नहीं जाना है। अंदर एक खजाना है, बाहर में नहीं जाना है। दुनिया मुसाफिर खाना है, भीतर ही रम जाना है। दुनिया मुसाफिर खाना है, भीतर ही रम जाना है। बाहर की कमाई तू अपनी न मान, बाहर की कमाई तू अपनी न मान, अपनी नज़र से तू अपने को जान, अपनी नज़र से तू अपने को जान, अपने को जान।